खबर कोटा जिले से है, जहां ग्रामीण के मोड़क थाना क्षेत्र में नेशनल हाईवे बावन पर सड़क दुर्घटना में दो लोगों की दर्दनाक मौत हो गई। साथ ही हादसे में कार में सवार अन्य लोग भी घायल हो गए, जिन्हें झालावाड़ एसआरजी चिकित्सालय रेफर किया गया। थाना अधिकारी योगेश कुमार शर्मा ने बताया कि नेशनल हाईवे पर कुकड़ा के निकट लालाजी ढाबा के सामने जामिलपुरा में बुधवार तड़के हाईवे पर खड़े ट्रक में झालावाड़ की तरफ से कोटा की ओर जा रही तेज रफ्तार कार घुस गई। टक्कर इतनी जोरदार थी कि कार पूरी तरह से चकनाचूर हो गई। वहीं इस दुर्घटना में कार सवार दो लोगों की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। साथ ही इस हादसे की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों मृतकों के शवों को मोड़क अस्पताल में भिजवाया। कोटा से तेजपाल बग्गा की रिपोर्ट।